नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे HINDUSTAN COPPER के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और पर्सनली खुद हम इस शेयर पे जो है इन्वेस्टेड है तो क्यों हम इस शेयर पे इन्वेस्टेड है, क्यों हमें इनका ग्रोथ आउटलुक आने वाले टाइम में काफ़ी ब्राइट लग रहा है और क्या टारगेट आपको इस शेयर में देखने को मिलेंगे, क्या टेक्निकल लेवल्स है, कहाँ आपने स्टॉप लॉस रखना है, सारा हम आपको जो है guys A to Z clear करके देंगे। तो गाइस अगर आप इस शेयर में निवेश करना चाहते हैं, निवेशक है, तो वीडियो जो है गाइस एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो गाइस यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे HINDUSTAN COPPER के बारे में, इसके फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट करें। तो चलिए स्टॉक का फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले ओनरशिप के बारे में बात करें तो क्लोजली हेल्ड जो है 66% और फ्री फ्लोट में 33% है। तो ओनरशिप डिस्ट्रीब्यूशन में यहाँ पे कोई भी कमी नहीं है, काफ़ी हेल्दी रेशियो में जो है ओनरशिप बांटी गई है। वैल्यूएशन रेशियो के बारे में बात करें तो कंपनी की जो वैल्यूएशन है इस टाइम आपको ना ही ज़्यादा चीप में मिल रही है, ना ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। पी रेशियो अभी जो है ठीक है गाइस, उतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, लेकिन अब जो है उतना ज़्यादा चीप भी नहीं रहा है, तो एक स्टेबल रेशियो में जो आपको इसकी वैल्यूएशन मिल रही है। ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें तो कंपनी ने पिछले क्वार्टर से जो है रेवेन्यू काफ़ी शानदार तरीके से ग्रो किया है, नेट इनकम काफ़ी शानदार तरीके से ग्रो किया और जो कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन थे उन्हें भी काफ़ी शानदार तरीके से जो है ग्रो किया है और ग्रॉस प्रॉफिट भी काफ़ी शानदार तरीके से हेल्दी तरीके से ग्रो है, बिट्टा भी और नेट इनकम में भी काफ़ी शानदार हमें तेज़ी देखने को मिली है। डिविडेंड भी आपको कंपनी देती है, डेप्ट कंपनी पे काफ़ी कम है, फ्री कैश फ्लो कंपनी का बढ़िया है, कैश इन इक्विवेलेंट्स भी बढ़िया है। तो गाइज़ आपको जो है हम बता दें, पर्सनली हम खुद HINDUSTAN COPPER में जो है इन्वेस्टेड है और हम खुद इस शेयर पे काफ़ी ज़्यादा बुलिश है, क्योंकि हमें जो लगता है आने वाले टाइम में इस शेयर में एक अच्छी खासी रैली बनेगी। काफ़ी ज़्यादा जो है स्टॉक में अभी वैल्यू बाइंग होनी बाकी है, हमें अभी लगता है इसकी वैल्यूएशन जो है काफ़ी ऊपर है यहाँ से करंट प्राइस से। तो अभी जो है स्टॉक में और रैली हमें बनती हुई दिखेगी और ऊपर से कॉपर की डिमांड आने वाले टाइम में जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है पूरे वर्ल्ड में, जिससे जो है HINDUSTAN COPPER जैसी कंपनी को काफ़ी बेनिफिट होगा और ये काफ़ी अच्छा जो है आने वाले टाइम में रेवेन्यू प्रॉफिट वगैरह जनरेट करेगी और इनका ग्रोथ आउटलुक काफ़ी पॉजिटिव हमें लग रहा है। ईवी सेक्टर जैसे बढ़ते जा रहा है वैसे कॉपर की डिमांड बढ़ते जा रही है और जो है आपका मोबाइल मोबाइल में कॉपर वगैरह जो है यूज़ होता है और भी काफ़ी चीज़ों में कॉपर यूज़ होता है, फाइबर ऑप्टिकल केबल वगैरह में। तो कॉपर की डिमांड तो आने वाले टाइम में बढ़ने ही वाली है, जिससे HINDUSTAN COPPER जैसे स्टॉक को काफ़ी बेनिफिट होगा। तो कॉपर स्टॉक्स में जो है HINDUSTAN COPPER एक बेस्ट बेट रहेगी और एक डिफेंसिव बेट भी ये रहेगी गाइस। यहाँ पे एक अच्छी रैली हमें आते हुए देखने को मिल सकती है। तो फंडामेंटली तो कंपनी और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने वाली है, ग्रोथ आउटलुक भी पॉजिटिव लग रहा है। तो चलिए अब इसका चार्ट सेटअप आपको एक्सप्लेन करके देते हैं।
गाइस यहाँ पे अब इसका चार्ट सेटअप एक्सप्लेन करके देते तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शेयर जो था काफ़ी लंबे टाइम से कंसोलिडेशन फ़ेज़ में था। ये आपका जो है मंथली चार्ट दिखा रहे हैं और उसके बाद जो है काफ़ी टाइम बाद एक चार्ट एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिला स्टॉक में और एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला, अच्छी वॉल्यूम और अच्छे प्राइस एक्शन के साथ देखने को मिला। उसके बाद शेयर थोड़ा कंसोलिडेट हुआ और फिर से अब शेयर जो है यहाँ पे तेज़ी बनता हुआ हमें दिखा रहा है। तो मैं आपको यही राय दूँगा, पहला रेजिस्टेंस जो है आपको शेयर में देखने को मिल सकता है, वो मिल सकता है 195 के पास। 195 के टारगेट देख अगर टूटते हैं तो यहाँ पे आपको जो है 250 से लेके 260 के टारगेट जो है बड़े आराम से देखने को मिल जाएँगे। तो गाइज 155 को स्टॉप लॉस लेके चलिए, 194 का पहला टारगेट और 260 का दूसरा टारगेट जो है आपको HINDUSTAN COPPER में देखने को मिल सकता है। तो गाइज HINDUSTAN COPPER एक बाय कॉल रहेगी। हम पर्सनली शेयर में इन्वेस्टेड है तो आप लोग भी शेयर में पोजीशंस बना सकते हैं। 155 का पहला स्टॉप लॉस, सॉरी 155 का स्टॉप लॉस, 194 का पहला टारगेट, वो रेजिस्टेंस टूटते तो 260 का नेक्स्ट टारगेट। तो एक अच्छी खासी कमाई जो आपका HINDUSTAN COPPER में हो सकती है। तो अगर आप इस शेयर में बेट करना चाहते हैं तो आप बेट कर सकते हैं। हम तो खुद इस शेयर में एक अच्छे खासे बेट लेके बैठे हैं। तो गाइज ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।